हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग KC Sinha class 12 exercise 11.3 का क्वेश्चन नंबर 9 नंबर क्वेश्चन को जो है वो सॉल्व करेंगे। तो देखिए गिवन दिया हुआ है root under one minus x square plus root under one minus y square equal to a into x minus y, कहता है पी टी यानी प्रूव डैट करने के लिए d y upon d x equal to root under one minus y square बटे root under one minus x square. ये चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसमें हम मान लेते हैं, क्या मानते हैं, तो देखिए ये जो गिवन दिया हुआ है एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का स्थान पे जो है वो हम कुछ मान लेते हैं। एक्स इक्वल टू हम मान लेते हैं sine A and y equal to मान लेते हैं हम साइन बी मान लेते हैं, ठीक है। यहाँ से देयरफॉर ए इक्वल टू क्या निकल के आ जाएगा, sine inverse x and b equal to निकल कर आ जाएगा साइन इनवर्स वाई। ये यानी ए इक्वल टू निकल के आ गया एंड बी इक्वल टू निकल के आ गया, ठीक है। अब देखिए इसमें हम पुट करते हैं, इसमें हम पुट करते हैं नाउ नाउ यहाँ पे देखिए ये हमारा root under one minus x square का स्थान पर ये हमारा होगा sine square A plus root under one minus y square का स्थान पर होगा sine square B equal to a into sine A minus sine B, a into sine A into sine B. अब देखिए यहाँ पे जो है वह root under one minus sine square का स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं, इनके स्थान पर हम लिख सकते हैं cos A plus cos B equal to a into sine A minus sine B, ठीक है। अब देखिए कोस सी या प्लस कोस डी, इसका क्या फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला होता है two cos A plus B by two into ये होता है cos A minus B upon two, ये फॉर्मूला होता है। यहाँ पे देखिए साइन सी या minus sine D, sine C minus sine D का फॉर्मूला होता है ये, तो ये पहले से ही है, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू ये sine A minus B by two into cos A plus B by two, ये फॉर्मूला होता है ना। तो यहाँ से देखिए कॉस यहाँ से यहाँ से जो है cos A plus B cos A plus B cancel, two से टू कैंसिल, यहाँ पर बच गया है कॉस ए माइनस बी और यहाँ पर बच गया a sine A minus B. तो चलिए इनको हम दूसरे साइड लिखते हैं, यहाँ पे स्पेस नहीं है। देखिए cos A minus cos A minus B by two और a sine A minus B by two है, ठीक है। यहाँ से अगर हम ए का वैल्यू निकालना चाहे, ए का वैल्यू निकालना चाहे, ये हमारा हुआ क्या, cos A minus B by two by sine A minus B by two, ये हो जाएगा। तो देखिए कोस बाय साइन क्या होता है, कोट होता है, तो ये cot A minus B by two, cot A minus B by two ये हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये इतना तक बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। अब देखिए ये जो है वह इनको मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये two A equal to cot A minus B हो गया। ये कोट को इस साइड भेज देंगे तो ये कोट इनवर्स में चेंज हो जाएगा, कोट इनवर्स टू ए, यानी कि टू कांस्टेंट है तो टू तो ये बाहर नहीं हो जाएगा, two cot inverse A equal to ये हमारा होगा A minus B, A minus B हो गया। यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो अब देखिए ये जो है वह यहाँ पे देखिए ये two cot inverse A equal to A, A equal to हम निकाले थे ना साइन इनवर्स एक्स, तो ये साइन इनवर्स एक्स अब माइनस बी इक्वल टू निकाले थे साइन इनवर्स वाई, तो ये साइन इनवर्स वाई हो गया। अब देखिए इनका जो है वो हम डिफ्रेंसिएशन करते हैं, तो चलिए इनका डिफ्रेंसिएशन करते हैं। तो यहाँ पे लिख देंगे differentiation with respect to x on both side we get. तो इनका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये देखिए टू बाहर हो जाएगा, d upon d x cot inverse A equal to d by d x, ये sine inverse x minus D बटे d x sine inverse y ये हो जाएगा। एक्चुअली कोट इनवर्स ये कांस्टेंट है तो इनका differentiation zero two into zero, sine inverse का होता है one upon root under one minus x square minus sine inverse y का डिफ्रेंशिएशन होता है one upon root under one minus y square, ये जो फिर वाई है उसका डिफ्रेंशिएशन। देखिए यहाँ पर x है, यहाँ पर x रहना चाहिए, इसीलिए तब जाके ये फॉर्मूला होता है। यहाँ पर x है, यहाँ पर y है, पहले हम यहाँ पर y लाएंगे तो ये फॉर्मूला हो जाएगा, फिर dy by D x लाएंगे। अब देखिए जिसमें dy by D x है इसको इस साइड भेज देते हैं, तो ये one upon root under one minus y square d y upon d x equal to ये हमारा होगा one by root under one minus x square, ये हो गया। ये भाई साहब इस साइड चल जाएगा, तो ये ये जो है वह इस साइड आएगा, तो ये d y upon d x equal to ये हमारा होगा root under one minus y square upon one minus x square. यही ना हमें प्रूव करने के लिए मिला था और यही हम प्रूव कर दिए। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये जो है वह बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो अब देखिए इनका जो है वह अब लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का बचा हुआ है टेन नंबर। टेन नंबर क्वेश्चन देखिए हम लिखते हैं और इनको सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये टेन नंबर क्वेश्चन जो पहले गिवन दिया हुआ है उनको हम पहले लिख लेते हैं। गिवन गिवन ये दिया हुआ है x plus one by x, x plus one by x ये y इक्वल टू दिया हुआ है और कहता है पी टी यानी प्रूव करने के लिए कहता है x d y upon d x plus y equal to two x, ये कहता है प्रूव करके आप दिखाइए। तो चलिए यहाँ पर एलसीएम ले लेते हैं। तो y इक्वल टू ये हमारा x square plus one upon x, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स वाई इक्वल टू ये हमारा होगा एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो अब इनका डिफ्रेंसिएशन कर देंगे, differentiation with respect to x on both side. तो देखिए यहाँ पे यानी कि u इंटू we का फॉर्मूला लगेगा, d बटे d x x y equal to ये हमारा होगा d बटे d x x square plus d बटे डी एक्स ये वन हो जाएगा। यहाँ पर u इंटू we का फॉर्मूला लगेगा तो x को बाहर करेंगे तो y का डिफ्रेंसिएशन प्लस y को बाहर करेंगे तो x का डिफ्रेंसिएशन तो वन होता है, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स। देखिए यही ना हमें कुछ प्रूव करने के लिए मिला था, यही प्रूव कर दिए तो यहाँ पर लिख दीजिएगा प्रूव्ड। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये टेन नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं। इनके यानी कि ये जो ग्यारह पॉइंट थ्री जो है वह एंड हो गया है। तो अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे जिसमें हम ग्यारह पॉइंट चार का जो है उसमें एक्सपोनेंशियल फंक्शन क्या होता है, लॉगरिथमिक फंक्शन क्या होता है, ये सभी को बारे में पहले इंट्रोडक्शन बताएंगे और लॉग में जो कुछ बेसिक फार्मूला रहेगा उसको हम बताएंगे, फिर जो है वह इसका एक्सरसाइज को क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं इनके एक्सरसाइज ग्यारह पॉइंट चार के साथ। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट एंड अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। जय हिंद।